ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको पुत्र धन प्राप्ति का बहुत ही अच्छा उपाय बताने जा रहा हूँ। यह उपाय आपको पारद शिवलिंग पर करना है। यह उपाय आपको शिवलिंग पर करना है। पारद शिवलिंग है तो उस पर कर सकते हैं। अगर पारद शिवलिंग नहीं है तो मंदिर में जाकर के यह उपाय आपको ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, सोमवार के दिन आपको यह उपाय करना है। कुछ ही समय में आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। यह उपाय बहुत ही प्रभावशाली और चमत्कारी है। जो व्यक्ति सोमवार के दिन भगवान शिव की आराधना करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। भगवान शिव प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। जो व्यक्ति महाकाल भोलेनाथ की आराधना करते हैं, जीवन में उनके में कभी भी कोई परेशानी नहीं आती, जीवन में सदा ही खुशियाँ रहती हैं। भगवान भोलेनाथ अपने भक्तों की प्रत्येक मनोकामना बहुत जल्दी पूरी करते हैं। जिनको पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है या धन प्राप्ति में रुकावटें आ रही हैं, उनको यह उपाय ज़रूर करना चाहिए। सोमवार के दिन स्नान करते समय जल में थोड़ा सा गंगा जल डाल करके स्नान करें। उसके बाद में सूर्यदेव को अर्घ दें, फिर भगवान शिव का पूजन करें। सर्वप्रथम भगवान शिव जी का अभिषेक करना है तो आप गाय के दूध से या पंचामृत से भगवान शिव जी का अभिषेक करें। उसके बाद में भगवान शिव जी को फल, फूल माला, पान के पत्ते, नारियल, प्रत्येक चीज़ अर्पण करें। भगवान को नारियल जो है साबुत अर्पण करें। फल आप भगवान शिव जी को हाथ में लेकर के मनोकामना बोल करके अर्पण करें। भगवान को सफ़ेद पुष्प अर्पण करें। उसके बाद में आपको क्या करना है कि बेलपत्र, एक बेलपत्र लेना है और उसको गंगाजल से धो लेना है। उस बेलपत्र पर हल्का हल्का गाय का घी लगाना है और उस बेलपत्र पर आपको पाँच चावल के दाने रख देने हैं। साबुत चावल के दाने उस बेलपत्र पर आपको रख देने हैं और वह बेलपत्र आपको शिवलिंग पर अर्पण कर देना है। बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पण करते समय ओम नमः शिवाय का जाप आपको करना है। ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आप भगवान शिव को साबुत चावल अर्पण करेंगे। चावल टूटे हुए ना हो, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। दोस्तों, इस उपाय से धन आएगा और आपकी पुत्र की मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। यह आप ज़रूर उपाय करें। साथ ही भगवान को खीर का प्रसाद भी अर्पण करें। इससे आपको विशेष लाभ मिलेगा और फिर देखना कितनी जल्दी आपकी मनोकामना पूरी होती है। सभी राशि वाले उपाय करें। ओम नमः शिवाय।